इस माइल्ड स्ट्रेस नूँ और ए माइल्ड स्ट्रेस जड़ा है गया इदेनाल साथे सेल भी स्ट्रॉंग हो जान देया इस तरह हुंदा आए कि जिस तरह आसी एक्सरसाइज दे दुरान आपने मसल्स नूँ स्ट्रॉंग कर देया स्ट्रेस देके जिदा साथा हार्ट मसल्स जिड़ा है गया वो स्ट्रॉंग होंदा जा साथी बॉड़ी दे सेल्स स्ट्रॉंग होंदे या मसल्स सेल्स तो उसी तरह ए जिड़ा माइल्ड स्ट्रेस है गया साथी बॉड़ी दे उत्ते फास्टिंग दा वो साथी सिल्ल्स जिन बोटी स्टार्ट कर दिया, रिसाइकल करके स्ट्रक्चे। इन्साइड दे सेल, साफ endsstellबे विच के बहुत सारी यह स्ट्रक्चर होंदे, यह सी सेल दी स्ट्रक्चर देखिए, तह और विच एक नुकलियस होंदा, माइ्टोकॉन्रिया होंदा मोईटो कॉंडिरियुट घया डियोटी सिंथेक्टेसाइज कर थानुआ ने टथेक्टरी कहीं जिनियां भी damaged structure देविच होंदियां है उननु उननु बार निकालता और उननु खत्म करता है गया ए रा material जिड़ा है गया new cellular structure can be built जिड़ा मतलब रा material हो जानता जिड़िया damaged structures होंदियां उनना जिड़ा material होंदा उन्हों re-use करना होंदा है जिड़ा कई जिड़ा raw material हैगा साड़ी body दे विच जिड़ा damaged proteins है गया है ओ जिड़िया प्रोटीन सा वो द्वारा फेर नमें सिर्यों नमें cells दे विच वर्त हो जानतियां है गया है यह जिड़ा आलकी होंदा है कि जिड़िया नैचरल आटोफेजी जड़ी है गया ओ भी हुंदी है गया पर जदो असी exercise कर दे यहां ते starvation दे विच भी जड़ी आटोफेजी यहां इस हड़े काम कर दी है गया क्योंकि जदो असी खाना ही खाई जानने यहां ते अपनी बॉड़ी नूँ परी जानने है गया ओ दो आटोफेजी दा कोई रोल ने रहें दा इस sleep दे दुरान exercise दे दुरान ते जदो असी fasting कर दे यहां जा starvation दे विच ए आटोफेजी जड़ी है गया ओ काम कर दी यह एक कड के ओधा जड़ा रा माटीरियल हैगा उन्हों री यूज करना है बॉड़ी दे फेवर ले क्योंकि जदो असी खुराक देंदे नहीं है बारों खुराक देंदे नहीं है पर जड़ा साथा अंदरला सिस्टम हैगा पर मात्मा ने बनाया है या ओधे विचों जड़ा वाटोफेजी किन्ये है गया? फास्टिंग थे även टाइप किन्ये है गया? किन्ये टाइप दी फास्टिंग है गया? एक है Time Restricted Fast Feeding जड़ी मैं तो पिछली अपने वेबिनार देवेच दस्टेनी कीई चाटे कृवी कैंटे है गया, चाओवियां कैंटियां देविच असी अपना time fix कर लेने हैं कि आ सब्ड़ा eating time है ते आ सब्ड़ा fasting time है ओधे चौबिया केंटे यां दे विच असी किस तरह कर सकते हैं आसी 6 केंटे feeding time रख लिया अजर असी दुपैर नूं 12 जे अपना lunch लिया ते 6 जे तक अपना dinner खत्म कर लिया ते अगले फिर थारा केंटे यासी fasting ते चले जाने है गया जहां फिर आसी 8 ते 16 केंटे रख लेने है गया कि 8 केंटे यासी feeding time है और 16 केंटे सब्ड़ा fasting time है गया जहां फिर आसी 12 केंटे भी ला सकते है गया कि बारा केंटे साड़ा feeding time हैगा, यह हरी कादमी कर सकता है गया, तुसी थोड़ा जा अपने चाती मारों के हर रोज असी यह कम कर सकते है गया, जे असी सुवेर नू थोड़ा जा लेट breakfast लेगे, शाम नू थोड़ा जा अगली खाना खा लेगे, ते असी बहुत असानी देना ही यह जेड़े fasting केंटे है गया, उननों वदा सकते है और एदा सारा फैदा असी डेली ले सकते है गया, एक बहुत वदिया परक्रिया है गया, intermittent fasting यह नू कहिन दे है, और एदे नाल साड़ी बाड़ी ले सारे system बिना किसे नुकसान दे, बिना किसे पैसा खर्च कीते थे, बिना कोई वद्धू चीज कीते थे, एदा फैदा ले सकते है गया, फिर है intermittent calorie restriction, एदे नाल साड़ी जड़ी जड़ी है गया, उननों असी कटा सकते है गया, number of calories जड़ी जड़ी दिन दे विच है गया, ज़े साड़ा, normal 2000 calories है गया, ते असी उननों कटा के 1000 कलोरी कर सकते है, ज़े 1500 कलोरी कर सकते है, एदे टू डे डाइट, दो दिन असी डाइट कर दे है, फिर कलोरी जड़ी है गया, reduce कर दिनने है गया, कार्बो हाइड़ी जड़ी जड़ी है खास करके, टू कंसेंक्टिव डेज हाफ्ते दे विच जड़ी जड़ी है गया, एदे नाल जड़ी ब कलोरी है गया, वो कॉंस्टेंटली असी consume कर रही है गया है, कई बारी फिर है periodic fasting with fasting mimicking diets, फिर कई चीजां ऐसी है गया कि असी फास्ट नहीं डख दे, खाई जानने है गया, पर सड़ी जड़ी डाइट है गया, वो फास्टिंग वंगू है गया, एदे नाल किया, कलोरी लेने है गया, वो तेन तो पांच दिन तक असी की कर दे है गया, कि सेल्ज नो glycosin तो deplete कर देने है, जड़ी साड़ी बाड़ी दी glycosin, stored glycosin है गया, वो उन्हों असी deplete कर देने है, क्योंकि असी जड़े खाणा खानने है गया, वो दे विच ज्यादा तर असी energy नहीं दे, कलोरी साड़ीया, काटों दीया है, यह खाना, ना खान करके भी हो जानी है गया है, ते बहुत safest जड़ी options है गया, आजकल fasting mimicking diets बना देते है गया, कंपणिया ने, वो दे नाल सी fasting कीते बिना ही, फास्टिंग दा फैदा लेने है गया, फाइव डे कलोरी limited fast जड़ा है गया, सिर्फ 1000 कलोरी पार डे लेने है गया, यह सफिशेंट है गया, जड़ी fasting mimicking diet है गया, यह नाल साड़ी जड़े nutrients है गया, यह डपलीट नहीं होंते, खातम नहीं होंते, कठ दे नहीं है, यह तो टूड़े जड़ा है गया, फास्ट वो भी वदिया है गया, तूड़े तूड़े गili पार जो अगया, घूचरी जड़ीए जड़ीत है गया, फास्टी मैं में होंते हैगिया गया, यह 10 लाम की है गया यह सानुक्यॵदां हैं परफॉर्मेंस आगया जड़ी स्थी सौक्ति है कान्स्टरियशन है, फोकस है, साड़ा बाइले से साभी जाददाश्त हैगी या विच साड़ी जाफ़ा होन्ता है गया जी जनी ते नाल जनीयां भी बीमारेया घीया क्राननीग बौमारिया उना तो रहत मिल दी हैगीा साड़ी बॉडी दे विच जड़ी इन्फलेमाशन सोजर सोज उज़नी हैगीक जित्द Seaan COVID-19 दे विच असी देख्या के सोज़श जड़ी हो जन्दी सी, साड़ी CRP जड़ी वजन्दी सी, ओ इंफ्लेमेशन दा कारण सी, जा ओक्सीडेटव स्ट्रेस जड़ा साड़ी बॉडी दे विच जड़ा के हारिक बमारी दा कारण है गया, ओ जड़ा है, ओ कट जन्दा है गय साथी फिटनेस है, ओवराल बर्व हो जन्दी है गया, फिजिकल परफॉर्मेंस है गया, ओ वजन्दी है गया, ओ वजन्दी है गया, ओ बरकरा रख देगा, ओ बरकरार वेट लॉस मीटिंग वीच स्टॉप हुन दी था प्लीज द्वारा जोइन काला ना कैंसर दे पेशेंट्स नो बहुत बेनेफेट हैगा क्योंकि कैंसर दे जन्ने भी डैमेजड सेल है गया ओएदे नाल खत्म हो जानते है गया और नवे सेल बाढ़ने शुरू हो जानते है गया इनसूलीन हैगा, हीुमन ग्रोथ हार्मोन हैगा, सेल रिजियर्नेशन है गया ए सारिया चीज़ाँ जीन एक्स्प्रेशन हैगा ए चीज़ाँ जीडियां है गया बहुत फैदे मन्द हो जानते है गया साठी बौड़ी ले ये हार्ट हेल्थ ले भी बहुत बेनेफिट हागा, जे किसे नूं हार्ट दी प्रॉब्लम है गीया, अगर वो फास्ट लख देया, ता उन dec a heart दी प्रॉबलम है गीया, वो वदेगी ज्यादा खान दे नाल साड़ी उमर काट दी है गिया जेड़े भी इवन एनिमल्स भी ज्यादा खाना खान देया उन्हादी उमर काट जान दीया जेड़े काट खाना खान देया उन्हादी उमर वद दी है गिया और इंसान ना दे विच भी अगर असी खाना या जिड़ा कि तुसी बिना किसे पैसे तो और बिना किसे अपने होर की ते काम तो ले सकते हैं गयां। जय दिया आपने खुराख दी वज जन्दी है गया तो पुक भी ज्यादा लग दी है गया। ते ओधा mood जिड़ाया खराब हो जन्दा है गाए ते कई वरी फिर fatigue ते low energy क्योंकि जदो असी खौना नहीं खाना ता सानू एदे विच रेस्ट करनी बहुत ज़रूरी हो जन्दी है गया फटीग ते low energy हो जन्दी है तोड़े short term ते fasting दे विच नहीं है अगर असी ज्यादा fast दिना दा करते है गया ते ओधे विच फटीग ते low energy होनी है गया ते ओधे विच रेस्ट करना बहुत ज़रूरी है गया कई वरी bad breath हो जन्दा है गया एसी टोन जिड़ा ketones body में थोन दस्या है ओधा जिड़ा smell है गया वो bad breath दे विच आ जन्दी है गया कई वरी कि यह नूँ खाने तो बिना नीद नहीं आदी ओ नीमदी और disturbances हो जन्दी है ते बहुत ही बारी dehydration क्योंकि जन्ना भी असी खाना खानने है ओ भी साठा मतलब सा खाना नहीं खान दे तो साथी body दे जिड़ा पानी है गया ओ निकली जन्दा और पानी दे नाल जिड़े साथे sodium है गया ओ भी fasting दे दुरान साथे गुर्दे दे दुआ निकल जन्दे है गया तो एस करके ओधिया भी problems हो सकतिया है यह फिर malnutrition क्योंकि खाना आसी खाना नही है body दे विच जिड़े साथा nutrition है गया ओ भी सफर करता है गया एक कुशिक disadvantages है गया जिड़िया के long term fasting दे विच ज्यादा होती है जिड़े intermittent fasting है ओ दे विच खास करके कोई ज्यादा नहीं होती है